ये जो बच्चा आप देख रहे हो ना, ये करनाल के तेरह सेक्टर में किसी के घर आ जाता है तो वो मैम मुझे कॉल करती हैं कि किसी मैम ने आपका नंबर दिया है तो प्लीज़ आके इस बच्चे को ले जाओ क्योंकि आपकी एक संस्था है। तो मैंने बोला कि मैम, मैं ना अभी फीडिंग पे निकली हुई हूँ और मेरी थोड़ी तबीयत भी ख़राब है तो मैं नौ बजे के बाद आने की कोशिश करूँगी, तब तक आप ऐसा करो, अभी आप डॉक्टर के पास इसको लेके जाइए, आपके घर के बिल्कुल पास एक हॉस्पिटल है तो प्लीज़ बच्चे को तब तक हेल्प दे दीजिए ना, क्योंकि मेरी गाड़ी पूरी खाने से भरी हुई थी, मेरे को वो खाना भी पहुँचाना था, खुद का एक घर में बच्चा भी बीमार था तो काफ़ी चीज़ें थी, है ना, जैसे एकदम कॉल आ जाती है तो कई बार हम नहीं जा पाते तो मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि करनाल में बहुत सारे हॉस्पिटल हैं, जो डॉग बेचारे बिल्कुल शरीफ हैं, बिल्कुल भी काटते नहीं हैं आगे से, है ना? तो लोग उनको तो ई रिक्शा में, गाड़ी में जैसे मर्ज़ी हॉस्पिटल ले जा ही सकते हैं ना। अब कोई बच्चा हमारे सामने तड़प रहा है, हम फ़ोन करके हेल्प मांगेंगे, कोई हेल्प करने नहीं आ रहा तो एटलीस्ट आप उसको जैसे तैसे, है ना, बच्चे को हॉस्पिटल तक तो पहुंचाओ, उसको दवाई तो दो, लेकिन लोग नहीं करेंगे। लोग बोलते हैं फ़ोन करके जल्दी आप ही आओ, आप ही सब करो। वो ये नहीं सोचते कि आपके घर में कितने बच्चे हैं, आप कितने बच्चों की सर्जरियाँ कराने जा रहे हो, आप हॉस्पिटल में हो, आप शेल्टर पे हो, आपकी तबीयत ठीक है, नहीं है, नो। आप आओ क्योंकि आपने पेज बनाया हुआ है, आपको आना ही पड़ेगा। तो उसके बाद क्या होता है कि मैं घर आ जाती हूँ आठ बजे, मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी तो उनका कॉल आता है तो मम्मी कॉल उठाते हैं तो वो लेडी आगे से बोल देते हैं कि वो डॉग को ना ट्रीटमेंट मिल गया है और कोई लेडी है जिनकी संस्था है उनके घर के आसपास ही रहती है तो वो उस बच्चे को ड्रिप भी लगा के चली गई है तो उसको ट्रीटमेंट मिल गया है। तो मम्मी ने मुझे बताया तो मैंने कहा चलो ठीक है, अच्छी बात है, ट्रीटमेंट मिल गया है, बच्चों को इलाज मिलना चाहिए, डजेंट मैटर कौन कर रहा है ना। तो सुबह होती क्या होता है कि मुझे लिटरली पौने आठ बजे फ़ोन आने शुरू हो जाते हैं और मेरा फ़ोन साइलेंट पे रहता है, मेरा पर्सनल नंबर जो वायरल है वो तो अलग है, एक मेरा पर्सनल नंबर भी लोगों ने वो भी वायरल किया हुआ है। तो सुबह मेरे को कॉल आने शुरू हो जाते हैं पौने आठ बजे, तो मतलब मैं फ़ोन सुबह नहीं उठाती क्योंकि मैं सोती तीन चार बजे हूँ, जैसे गली में डॉग्स की लड़ाई हो गई, कभी कुछ हो गया तो ध्यान रखना पड़ता है। मैं सुबह सोती हूँ तो इतनी जल्दी तो मैं नहीं उठती। तो चलो जी, मैंने फिर क्या किया, मैंने साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास फ़ोन उठाया, लिटरली सुबह से फ़ोन बजने शुरू हो गए। तो मैंने फ़ोन उठाया, मैं कहा हाँ जी बोलिए। और मैं ना थर्टीन सेक्टर से ना वो मैम का हस्बैंड बात कर रहा हूँ। हाँ, मैं कहा हाँ जी बोलिए। तो आप आए नहीं, आपने नौ बजे का बोला था। तो मैं कहा मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, और मैं क्या बाकी दूसरी बात आपकी वाइफ ने मेरी मम्मी को कॉल करके बता दिया था कि बच्चे को इलाज मिल रहा है तो अच्छी बात है, नहीं उसको शेल्टर की ज़रूरत है। तो मैं कहा सर हमारा शेल्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ, जो बहुत ज़्यादा बीमार बच्चे होते हैं ना तो उनको जो मेरे वाले ऑलरेडी वहाँ डॉग रह रहे हैं ना तो वो उनको मार देते हैं, मतलब बहुत बुरी तरह मारते हैं, हुआ भी ऐसे। तो बोले नहीं आपका तो शेल्टर बन रहा है, आपकी तो एनजीओ है, आप तो लेने आओगे, आप लोगों से पैसा खा रहे हो, आप ये कर रहे हो। तो मैंने कहा सर आपने मेरे को कभी पैसे भेजे हैं? बोला हम तो किसी और को देते हैं। तो मैं कहा फिर किसी और की हेल्प क्यों नहीं ले रहे आप? मतलब लिटरली उन्होंने गालियां देनी शुरू कर दी, लिटरली उनके पास रिकॉर्डिंग होगी इस चीज़ की, क्योंकि उनका फ़ोन बीच बीच में बोल रहा था your call has been recording recording. तो मतलब मेरे ऊपर चढ़ने को हो रहे हैं कि भाई तेरी एनजीओ, तेरा शेल्टर है, हम देखने आ रहे हैं, तू झूठ बोल रही है। मैंने कहा आ जाओ देखने आ जाओ, वहाँ पत्थर का काम पेंडिंग है, लाइटों का, दरवाजों का, लगवा भी जाओ कुछ, हम क्यों कराएं, तेरे को तो फंड आ रहा है। मतलब कि और करनाल में बहुत सारी संस्थाएं हैं, सारी संस्थाएं क्या करती हैं, मेरा नंबर बांट देती हैं, कोई एक्सक्यूज देके, कोई कहता है कि हम बाहर मिशन पे आए हुए हैं, कोई कहता है कि हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। मतलब इन सब लोगों ने मिलके, दस बारह एनजीओ हैं, सब लोग मिलके क्या करते हैं, मेरा नंबर दे देते हैं और लोग मेरे पे हावी हो जाते हैं कि तू कुत्ता लेके जाएगी। और लिटरली करनाल से कोई इक्का दुक्का बंदा होगा, होगा जो मेरे को हेल्प करने के लिए आता, कोई नहीं आता। और जब इनके पास कोई चारा नहीं मिलता है, पता क्या करते हैं, फोन पे मेरे को गालियां निकलवाते हैं, गालियां दे के उसके बाद एक डॉग की सैड सी स्टोरी डालेंगे और ये गली का कुत्ता है। मैं और मैंने ये भी बोला, मैं कहा सर जैसे आप अपने कुत्ते को हॉस्पिटल लेके जाते हो, गली वाले को भी लेके जा सकते हो। नहीं नहीं, गली का कुत्ता है, हम नहीं लेके जा सकते। और उसके बाद ये क्या, क्या करते हैं, ये एक सैड सी पोस्ट डाल के ऊपर टैग करना शुरू कर देते हैं कि करनाल में एक कुत्ता पड़ा है, कोई लेने नहीं आ रहा, कोई ये नहीं कर रहा, कोई वो नहीं कर रहा, दलजीत को भेजो जल्दी। तब ये सारी संस्थाएं चुप बैठ जाती हैं। और हाँ, उस भाई साहब को मैंने बोला, मैं कहा भाई जो लेडी आपके घर इस डॉग का इलाज करने आई है ना, पहले आप अपना उससे सब क्लियर कर लो, उसके बाद ही मैं हेल्प कर पाऊंगी, क्योंकि उस लेडी ने ऑलरेडी मेरे पे केस कर रखे हैं, मेरे पे पुलिस केस कर रखे हैं, मेरे पे एफआईआर करवा रखी है झूठी, अ, क्या कहते हैं, हॉस्पिटलों में खुद जाके दाखिल हो जाते हैं चोट मार के, देखो दलजीत ने हमसे ये किया वो किया है, मतलब ऐसी ऐसी मेरे पे एफआईआर चल रही है। और सोचो, और एक बार क्या हुआ, वही लेडी किसी डॉग को दवाई दे रही थी, तो मेरे को नहीं पता था, है ना, जैसे पेन किलर दे दी उन्होंने, तो मेरे सामने वो डॉग आया, तो किसी ने मेरे से रिक्वेस्ट की कि डॉग बहुत बीमार है, प्लीज़ आप इसका इलाज करवा दोगे। मैंने कहा हाँ मैं करा दूंगी। तो उस डॉग का मैंने इलाज शुरू करवाया, तो वो मैडम ने क्या किया, लोकल मीडिया बुला के मेरे बारे में अनाप शनाप बोलना शुरू कर दिया। इसीलिए अगर कोई बेजुबान का कोई ऐसे केस होता है, कोई डॉग का केस होता है, जहां पर मुझे पता होता है कोई हमारे करनाल की ऑलरेडी कोई संस्था काम कर रही है, तो मैं टांग नहीं अड़ाती वहां पे। मुझे क्या लेना देना, बच्चे को हेल्प मिल रही है ना। क्योंकि वो लोग क्या करते हैं, वो लोग ना फिर मेरी ना रिकॉर्डिंगें करते हैं। अगर मैं उस बच्चे को कोई दवाई दे के गई हूँ, उसको लिख के डाल देंगे देखो हम दवाई दे रहे हैं, क्यों देने आ रही है, मतलब ऐसे ऐसे राजनीतियां करते हैं। इसलिए मैं ज्यादातर तो लोगों के फोन नहीं उठाती, जिसको हेल्प की नीड है मेरे घर आ जाओ। रही बात उस बच्चे की, बहुत से लोगों ने मेरे को वीडियोस भेजी बाद में, तो मैंने उनको बोला कि आप इस बच्चे को मेरे घर तक पहुंचा दीजिए, क्योंकि बहुत बुजुर्ग बच्चा है, जहां पर इतने रह रहे हैं बेचारे वही रह लेगा। और मैं एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ कि जब भी मैं कोई मंकी रेस्क्यू करती हूँ तो हमारी करनाल की संस्थाएं वाइल्ड ऑफिस में पहुंच जाती हैं। अगर मैं डॉग्स को रखने की कोशिश करती हूँ, कुछ करती हूँ ना, तो मेरे घर एनिमल हस्बेंड्री वालों की रेड डलवाई जाती है। अब आप लोग मुझे बताओ कि मैं क्या करूँ।
एक बंदे की एक क्षमता होती है सौ बच्चे रखने की, दस बच्चे रखने की, बीस बच्चे रखने की। मैंने अभी अस्सी बच्चे रखे हुए हैं बेजुबान, जिसमें पैरालाइज्ड, ब्लाइंड, ट्राईपोड सब है। मेरे पास कोई टीम नहीं है, मेरे पास कोई एंबुलेंस नहीं है, फिर भी मैं अपनी हिम्मत से ज़्यादा बढ़ के काम कर रही हूँ। और जो लोग मेरा नंबर देते हैं, जो खास कर संस्थाएं हैं करनाल की, किसी के घर लैब्राडोर है, किसी के घर गोल्ड रिट्रीवर है, किसी के घर पर्शियन कैट्स हैं, और वो उनकी ब्रीडिंग भी करवा रहे हैं कैनलों पे जा जा के, पता तो लग ही जाता है यार करनाल छोटा सा है, उधर से वो बच्चे बेच रहे हैं। मतलब आप ही बताओ कि मैं क्या करूं। जब मैं किसी की हेल्प ना करूं तो लोग गलत बोलते हैं, हेल्प करूं तो मेरे को हार पहनाए जाते हैं, कोर्ट में मेरे केस चलते हैं। मतलब उधर से क्या ही यार, है ना। और वो बच्चे के लिए मैंने ऑलरेडी बोल दिया है कि जिस लेडी ने मेरे को फ़ोन किया, मैं कहा मेरे घर पहुंचा दीजिए, क्योंकि मैं वहाँ जाऊंगी मैम स्यापा बढ़ेगा, गाली गलोच निकलेगी। क्योंकि जो बंदा फ़ोन पे मेरे से इतनी गंदी गंदी गालियाँ दे रहा था, जिसके घर में डॉग पड़ा हुआ है, कि तेरे को पैसा आ रहा है, तेरे को ये हो रहा है, तेरे को वो हो रहा है, मतलब उनको क्या ही तमीज़ होएगी। वो बच्चा इतना बुजुर्ग है, मुझे नहीं पता वो बेचारा कितने दिन निकालेगा, फिर भी उस बच्चे के पीछे हाथ धो के पड़ गया और राजनीतियाँ कर रहे हैं यार। मतलब ये जो मैं काम कर रही हूँ बहुत ईजी नहीं है देखने में। कोर्ट में केस चल रहे हैं, पुलिस स्टेशन से कॉल्स आती हैं, मेरी गाड़ी पुलिस स्टेशन खड़ी हुई थी, जिस गाड़ी में बच्चों को रेस्क्यू करती हूँ मैं खाना देने जाती हूँ। सोचो मैं लोगों की गाड़ियाँ मांग मांग के भी खाना देने गई हूँ उस दौर में। हाथ धो के लोग मेरे पीछे पड़े हुए हैं, इसलिए मैं इन ना झमेलों में पड़ना नहीं चाहती। अगर आपके घर के बाहर कोई बेजुबान बच्चा होता है, बीमार होता है, सबसे पहले उसको अपनी जिम्मेवारी समझिए। हमारे करनाल में दस हॉस्पिटल है, इतने कोई ज़्यादा पैसे भी नहीं मांगते, आप जाते ही जाओगे तो आपको बहुत पैसे देने पड़ेंगे। तो प्लीज़ आप खुद उसको ले जाने की हिम्मत रखिए। और मेरे पास इस टाइम अस्सी बच्चे हो चुके हैं, मैं उनकी केयर कर रही हूँ और वो बढ़ते जा रहे हैं, कम नहीं हो रहे। और ये लोग अडॉप्ट करने भी नहीं आते हैं ना, और कभी खुद चल के वहाँ बच्चों को खाना खिलाने, अभी तक ना करनाल से सिर्फ एक फैमिली है वो बच्चों को खाना खिलाने आई है, कभी कोई दूसरा बंदा खुद अपने हाथों से इनको खाना खिलाने नहीं आया। हाँ, लेकिन इनको ये पता है कि शेल्टर बन गया है, फटाफट कुत्ता उठाओ और वहाँ फेंक आओ, ये इनको पता है। और ऊपर से बकवासें इतनी करते हैं, इतनी करते हैं कि इनकी सड़ी की मारी मैंने अपना पर्सनल नंबर भी साइलेंट कर दिया है। समटाइम मेरे घर वालों को फ़ोन करना होता है ना तो भी स्यापे पड़ते हैं, मेरे को फ़ोन कैसे करें, क्योंकि जो मेरा नंबर होता है लोग वायरल करी जा रहे हैं। और मैं एक चीज़ और बोलना चाह रही थी कि ये जो लोग एनजीओ रजिस्टर्ड कराते हैं, ये कराते हैं, है ना, इसकी भी ना कुछ गाइडलाइन होनी चाहिए। आपने एक लिफाफे में पेडिग्री डाली, आप सड़कों पर डालने चले गए, आपने पेज बना लिया, आपने रजिस्टर करा ली। जब उस बच्चे को हेल्प करने की एक्चुअल में बारी आती है, वो बच्चा सड़क पे तड़प रहा है ना, लोगों की उम्मीद होती है संस्थाओं से, अब करनाल में चार लाख लोगों की आबादी है, अब एक बंदा तो सबके साथ पूरी नहीं पा सकता। सारी गलियों में जाके मैं डॉग्स को उठा के नहीं ला सकती, है ना? हर बंदे को मैं फ़ोन भी नहीं उठा सकती, रिप्लाई भी नहीं कर सकती। तो ये जो करनाल में और भी संस्थाएँ हैं तो प्लीज़ पहले अपने शेल्टर बनाओ, चाहे कोई किराए का मकान लो, कुछ लो, जहाँ पर एटलीस्ट आप इमरजेंसी में कुछ बच्चों को रख पाओ। क्योंकि ये सब लोग मिलके क्या करते हैं, सब लोग मिलके मेरा नंबर दे देते हैं और मेरा भी एक वो है है ना, लिमिट है। अगर मैं ज़्यादा बच्चों को रखने के चक्कर में वो आपस में लड़ लड़ के एक दूसरे को मारते जाएँगे तो मेरी उस सेवा का क्या फ़ायदा, जब मैं उनको संभाल ही नहीं पाऊँगी। और आपको भी पता है कि काम करने वाले बंदे बहुत कम है, इतनी सैलरी है, तो मैं वो चीज़ें नहीं मैनेज कर पाऊँगी। मैं जितना कर रही हूँ मेरे को उतना करने दो। और लोग समझते हैं कि मैं उनकी नौकर हूँ, मुझे सरकार पैसा दे रही है, फ़ोन करेंगे या डॉग की डेड डेड बॉडी पड़ी है, इसको लेके जा, इसको दफना, ये कर, इतनी गंदे तरीके से बात करेंगे, जो बेइज्जती है उसका तो कोई लेवल ही नहीं है। सो प्लीज़ मुझे बख्शो। मेरे कहने का मतलब है कि जब मेरे पास कुछ भी नहीं था ना, मेरा घर था ओनली, मेरे को कोई डॉग दिखता था ना, मैं उसको घर ले आती थी। छत के जो बैक साइड जगह होती है वहाँ लकड़ का फट्टा लगा के उसके नीचे रख देती थी, है ना। धीरे धीरे मैंने ऐसे शुरू किया, बच्चे बढ़ते गए। जो पैसों से मैं शेल्टर बना रही हूँ, जो पैसे मैं इन बच्चों पे लगाती हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी भी जी सकती थी, अपने लिए और ज़्यादा लग्जरी लाइफ ले सकती थी ना। मैं कितनी चीज़ें सेक्रीफाइस करके हर मतलब मेरी जो दुनिया है ना, हर चीज़ में ये बच्चे हैं। अगर मेरा भी घर है ना, तो घर को भी मैंने इन बच्चों के हिसाब से ढाल ली है। छत है, छत पे शेड डलवा दी है मैंने, छत पे कोई वो टेरेस नहीं बनवाया, गमले नहीं लगाए, मैंने बच्चों के लिए बना दी है। धीरे धीरे मेरी मेरी जो गाड़ी है उसको मैंने बच्चों को दे दी है, बलेनो कार बच्चों के लिए है ना, उसमें कोई और बैठ ही नहीं सकता क्योंकि स्मेल इतनी ज़्यादा है। मतलब मैंने अपने आप को, अपने घर को, अपनी गाड़ी को, हर चीज़ इन बच्चों के नाम कर दी है। तो मैं लोगों से बोलना चाहती हूँ कि जब आपके दिल में कुछ प्यार है ना, तो आप इनके बच्चों को रखने के लिए इमरजेंसी में अपने घर में कुछ जगह बनाओ, ट्रीटमेंट करके बाद में रिलीज़ कर दो, कुछ ऐसा करो। खाली पेज रजिस्टर्ड करा के कुछ नहीं होता है ना। मैं देख रही हूँ यंगस्टर कुछ बच्चे हैं, एनजीओ भी बना ली है, अकाउंट भी खुल गए हैं, सब खुल गए हैं, लेकिन जब डॉग रखने की बारी आती है, दिलजीत दीदी प्लीज़ आप रखो। अब दिलजीत दीदी कल्ली सारी दुनिया के साथ कैसे पूरी आ जाएगी? आप लोगों को भी आगे आना चाहे आना पड़ेगा, मतलब आप लोगों को भी मिल के काम करना पड़ेगा। मतलब मैं भी और लोगों की तरफ बोल देती कि नहीं नहीं मैं तो बस सड़कों पे खाना डाल सकती हूँ, हाँ मैं सड़कों पे इलाज करा दूंगी, मैं रख नहीं सकती, सॉरी। क्योंकि मैंने इस चीज़ को देखा कि जो बच्चे पैरालाइज्ड हैं, जो ब्लाइंड हैं, है ना, वो बेचारे कहाँ जाएंगे? क्योंकि लोग तो आपको पता, लोग तो बिल्कुल भी नहीं रखेंगे, बिल्कुल भी नहीं रखेंगे।
तो मैंने क्या किया धीरे धीरे जो मेरा कुछ भी था, मैंने इन बच्चों पे इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया ना, इनके लिए। अभी मेरा फ्यूचर में और भी प्लान है। अब जो बच्चे ठीक हो गए हैं, जो हेल्दी हैं, जो सड़कों पे भी नहीं रह रहे, वो शेल्टर के बाहर ही खड़े रहते हैं, हमें अंदर घुसाओ, अंदर डालती हूँ उनको तो वो बीमार बच्चों को मारते हैं। तो मेरे को ये कि मेरे को कोई ऐसी जगह मिले कि जहाँ पर जो सही बच्चे हैं मैं उनको छोड़ पाऊँ, अपना खेले, कूदे, नाचे, गाएँ, जो मर्ज़ी करें, वो बीमार बच्चों को परेशान ना करें, है ना? तो मेरी ज़िंदगी में मेरे गोल, मेरा एम सब कुछ ये बन गया है। तो मैं उन लोगों को भी बोलना चाहती हूँ तो किसी का नंबर बांटने से पहले और किसी के घर में जाके, ये जो संस्था वाले लोग हैं, लोगों के घरों में जाएँगे, दो इंजेक्शन ठोकेंगे कुत्ते को, उधर से मेरी बुराइयाँ करनी शुरू कर देंगे, दिलजीत तो ऐसी है, दिलजीत को तो पैसा आ रहा है, उसको फ़ोन करो, ये लो उसका नंबर लो, उसके घर कुत्ता छोड़ के आओ, उसकी जिम्मेवारी है, उसका पेज है। और वो लोग आगे से बता भी देते हैं मेरे को। फिर मैं बोलती हूँ, मैं क्या हर बंदे के अपने कर्म है, अगर वो बच्चा मेरे तक पहुँच जाएगा, उसकी मैं सेवा कर लूँगी, है ना? तो भाई प्लीज़ मेरी सिचुएशन को भी समझो, मेरे को टैग करना, गालियाँ देना, फ़ोन करके धौंस चढ़ाना बंद कर दो। अगर मैंने तुम्हारे नंबर वायरल करने शुरू कर दिए, फिर तुम मेरे घर आके रहोगे बैठ के यहाँ पे।